नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। सो फ्रेंड्स, बड़ौदा की MS university के बीए, बीकॉम, बीबीए, बीसीए जैसी यूजी डिग्रीज के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। एंड ऐसे में कैसे इन एडमिशन्स के लिए अप्लाई किया जाए, क्या है इसकी Admission Process एंड कैसी रहेगी आपकी MS university में एडमिशन लेने के बाद की आने वाली जर्नी, MS university की exams, exam pattern, subjects etcetera, lots of things जो है वो आज की वीडियो में मैं करने वाला हूं आप सभी के साथ डिस्कस। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करके बने रहेगा वीडियो में एंड तक, ताकि हर एक चीज एकदम अच्छे से आप सभी को समझ में आ सके। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करते हैं MS university के बारे में। तो MS university का पूरा नाम है यहाँ पे Maharaj Sayajirao यूनिवर्सिटी, जो कि लोकेटेड है यहाँ पे वडोदरा में। एंड यहाँ पर रैंकिंग वाइज देखा जाए तो गुजरात में टॉप रैंक की ये यूनिवर्सिटी है। यहाँ पर डिग्रीज के लिए काफ़ी बेस्ट यूनिवर्सिटी जो है ये यहाँ मानी जाती है। एंड बड़ौदा में जो स्टूडेंट्स रहते हैं उनके लिए तो ये प्रीफरेबल है ही, इवन आउटसाइड ऑफ बड़ौदा के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। Then friends, यहाँ पे बात की जाए Admission Process की, तो यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए आपको यहाँ पे दो सिंपल स्टेजेस से गुजरना होगा, जहाँ पर फ्रेंड्स स्टेज नंबर वन है आपका online admission and stage number two है यहाँ पे फाइनल एडमिशन। ऑनलाइन एडमिशन के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो आपको यहाँ फिल करना होगा, जहाँ पे आपको फीस, आपके इन्फॉर्मेशंस एंड आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी सॉफ्ट कॉपीज जो हैं उन्हें अपलोड करना होगा। एंड फाइनल एडमिशन के लिए आपको यहाँ पे जाना होगा MS university के अंदर एंड वहाँ पर जाके आपको आपकी जो भी वहाँ फाइनल फीस है वो एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो करवाना होगा। बात की जाए यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन की फ़ीस की, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो फीस है फ्रेंड्स वो है यहाँ पे three hundred rupees. And after then जब फाइनल एडमिशन्स आपके होंगे तो वहाँ पे जो भी फीस स्ट्रक्चर डिसाइड किया जाएगा वो फीस आपको पे करनी रहेगी। लेकिन लेकिन फिलहाल के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन यानी कि जो ऑनलाइन एडमिशन आप करवा रहे हैं उसके लिए आपको यहाँ पर फीस पे करनी रहेगी थ्री हंड्रेड रुपीज़। Then friends यहाँ पे बात आती है कि वो can apply, यानी कि कौन कौन से स्टूडेंट्स जो हैं वो यहाँ MS university के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्व जो स्टूडेंट्स ने क्लियर किया हो या फिर जो स्टूडेंट्स यहाँ पे प्रमोट हुए हैं इस ईयर के अंदर, ये दोनों ही स्टूडेंट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा चाहे आप गुजरात बोर्ड से हैं, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड से हैं या फिर चाहे आप एनी अदर बोर्ड से हैं, आप यहाँ पर MS university के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर Gujarati medium, English medium, Hindi medium या फिर कोई भी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। मीडियम बैरियर जो है वो यहाँ नहीं रहता है। Then यहाँ पर ऐसे सभी बच्चे जो कि बड़ौदा में रहते हैं वो, या फिर आउटसाइड ऑफ बड़ौदा जो बच्चे रहते हैं वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जो कि बड़ौदा में रहने वाले बच्चों के लिए यहाँ पे ये बेनिफिट रहेगा कि यहाँ पे जब भी कॉलेज जाना या आना होगा तो वो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा ईजी रहेगा।
देन फ्रेंड्स यहाँ पे बात आती है जर्नी ऑफ बीकॉम की, यानी कि बीकॉम के दौरान यहाँ पर आपका कितने ईयर का ये कोर्स रहेगा, इन कितने सेमेस्टर्स यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बीकॉम के अंदर जनरल ये थ्री ईयर का आपका प्रोग्राम है, जिसके अंदर first year, second year and third year, इस तरह से थ्री ईयर्स जो है वो डिवाइड किए गए हैं। हर एक ईयर के अंदर यहाँ पर दो सेमेस्टर दिए हुए हैं, जहाँ पे फर्स्ट ईयर बीकॉम में semester one and two, second year BCom में semester three and four and third year BCom में सेमेस्टर फाइव एंड सिक्स जो है ये आपको देखने मिलेंगे। देन फ्रेंड्स यहाँ पे बात आती है एग्जाम पैटर्न की कि भाई बीकॉम के अंदर किस टाइप की एग्जाम्स जो है वो आपकी होने वाली है। तो बीकॉम के अंदर फ्रेंड्स जो है यहाँ पे आपकी हर सेमेस्टर के अंदर दो एग्जाम होंगी, जहाँ पे एक एग्जाम जो होगी वो होगी आपकी internal exam and second exam जो है वो होगी आपकी एक्सटर्नल एग्जाम, यानी कि आपकी यूनिवर्सिटी की एग्जाम। फ्रेंड्स इंटरनल एग्जाम के लिए आपके जो मार्क्स हैं वो होते हैं थर्टी एंड एक्सटर्नल एग्जाम के जो मार्क्स हैं वो होते हैं सेवेंटी। इंटरनल एग्जाम का मतलब फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि आपका पेपर जो है वो थर्टी मार्क्स का ही होगा, यहाँ पे आपका पेपर जो है वो आपको सेवेंटी मार्क्स का ही दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पे इन सेवेंटी मार्क्स को कन्वर्ट किया जाता है थर्टी मार्क्स के अंदर एंड सेवेंटी मार्क्स जो है एक्सटर्नल वाला वो एज it is रहता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एवरी ईयर जो है वो फोर एग्जाम्स देनी पड़ेंगी, तो टोटल एग्जाम्स जो है वो बीकॉम के हो जाएंगे यहाँ पे ट्वेल्व। देन फ्रेंड्स यहाँ पे बात आती है प्लेसेस ऑफ एमएसयू की, यानी कि जो MS university है उसके लिए यहाँ पे आपको कहाँ कहाँ एडमिशन मिल सकता है। तो टोटल फ्रेंड्स यहाँ पे इसकी जो है वो फोर लोकेशन है, जहाँ पर सबसे फर्स्ट है MS university की मेन बिल्डिंग जो कि आई हुई है काला घोड़ा के पास में। देन फ्रेंड्स यहाँ पे आती है गर्ल्स बिल्डिंग जो कि है नियर निजामपुरा। थर्ड है यहाँ पे फ्रेंड्स यूनिट बिल्डिंग जो कि है एमएसयू कैंपस के इनसाइड एंड फोर्थ है यहाँ पे पादरा बिल्डिंग जो कि पादरा में है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात की जाए आपके एडमिशंस की, तो ये आप नहीं डिसाइड करते हो कि आपको यहाँ पे इन चारों बिल्डिंग्स के अंदर से किस बिल्डिंग के अंदर आपको जो है वो एडमिशन मिलने वाला है। जो कि एक चीज़ यहाँ पे अच्छी होती है कि भाई कुछ भी हो जाए यहाँ कहीं पे भी आपको इन चारों में से एडमिशन मिलता है, आपके कोर्स जो हैं वो सेम रहेंगे, यहाँ पे जो भी पढ़ाया जाएगा वो सेम रहेगा एंड एग्जाम जो है वो भी सेम पैटर्न से ली जाती है। हाँ, गर्ल्स के लिए यहाँ पे प्रीफरेबल रहता है कि भाई गर्ल्स बिल्डिंग के अंदर जो है वो उन्हें एडमिशन मिल सकता है, बाकी यहाँ पे आप डिसाइड नहीं करते हो। देन फ्रेंड्स यहाँ पे बात आती है सब्जेक्ट्स ऑफ बीकॉम की कि भाई बीकॉम के अंदर यहाँ पे क्या स्टडी आप करने वाले हो। तो बीकॉम के अंदर फ्रेंड्स यहाँ पे जनरली आपके सिक्स सब्जेक्ट्स होंगे, जहाँ पे फर्स्ट एंड सेकंड जो है वो है आपका अकाउंटेंसी एंड स्टेटिस्टिक्स, जो कि दोनों के दोनों जो है वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं। देन बात आती है यहाँ पे एफ ई सी यानी कि fundamental of English and communication की। फोर्थ सब्जेक्ट है फ्रेंड्स आपका यहाँ पे एस पी बी यानी कि structure and process of business. यहाँ इसके बाद आता है फ्रेंड्स ई ई टी यानी कि elements of economics and theory. Then यहाँ आता है आई ई एस यानी कि इंडियन इकोनॉमिक स्ट्रक्चर। और ये चारों के चार जो सब्जेक्ट्स हैं फ्रेंड्स यहाँ पे ये हैं थियरी सब्जेक्ट्स। तो ये तो बात हो गई यहाँ पे आपके सब्जेक्ट्स की। देन फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपको और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए इन Admission Process के बारे में या फिर आप या फिर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या फिर फीस के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो सिंपली जो है आप विजिट कर सकते हैं MS university की मेन वेबसाइट पर, जहां पर आपको डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ जो कोर्सेज हैं उन कोर्सेज के बारे में आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो इन्फॉर्मेशन यहां पर मिल जाएगी। तो for more information you can visit on the official website of MS university. नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मैं आपको वेबसाइट की जो लिंक है वो यहाँ प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप ज़्यादातर जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ से ले पाएंगे। सो होप सो फ्रेंड्स यहाँ पे कि MS university से रिलेटेड जितनी भी मैंने आपको बातें बताई यहाँ पर एडमिशन की एंड बीकॉम के बारे में, वो सारी की सारी बातें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। एंड फर्दर यहाँ पर अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके बाकी के फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं फ्रेंड्स जल्द ही ऐसी किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।